नमस्कार दोस्तों, मैं dr gaurav आपका आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं saptahik rashifal के बारे में, वीकली राशिफल के बारे में, जो कि 11 फरवरी से 17 फरवरी 2019 के लिए होगा। दोस्तों राशिफल जानने से पहले आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। पहली बात तो ये कि जो मेरे राशिफल होते हैं वो चंद्र राशि पर आधारित होते हैं। यदि आप कहीं पर भी राशिफल देखते हैं या फिर पढ़ते हैं तो आप इस बात का पता लगाएं कि वो जो राशिफल है क्या लग्न राशि पर आधारित है या फिर चंद्र राशि पर आधारित है। मेरे राशिफल चंद्र राशि पर आधारित इसलिए होते हैं क्योंकि शास्त्रों के अनुसार जो ग्रहों के गोचरों की गणना की जानी चाहिए वो चंद्र कुंडली से की जानी चाहिए। अब ये जो राशिफल होते हैं, चाहे आप कहीं पर भी देखें, कहीं पर भी सुने, कहीं पर भी पढ़ें, ये ग्रहों के गोचरों की ही गणना होती है और ग्रहों के गोचरों की गणना सामान्य आधार पर होती है, क्योंकि यदि आपको खुद के बारे में कोई सटीक जानकारी चाहिए तो इसके लिए तो भाई कई चीज़ों की जरूरत लगने वाली है, जैसे, जैसे कि आपकी लग्न कुंडली, आपकी सूक्ष्म कुंडलियां, आपकी दशाएं, अंतर्दशाएं, प्रत्यंतर दशाएं, सूक्ष्म दशाएं, नक्षत्र, कुंडली के अच्छे बुरे योग और साथ ही साथ फिर गोचर। तो गोचर बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन और सटीक जानकारी चाहिए तो बहुत सा, सारी चीज़ों की ज़रूरत आपको यहाँ पर लगेगी। लेकिन राशिफल जानना इसलिए बेहद ज़रूरी हो जाता है ताकि आपको यह तो कम से कम पता चल जाता है कि भाई हमारे जो ग्रहों के गोचर हैं वो कैसे होने वाले हैं, ग्रहों की स्थितियाँ हमारे लिए कैसी होने वाली है, कहाँ पर सावधानियाँ बरतने की ज़रूरत है गोचरों के अनुसार और कहाँ पर हमें खुशखबरी कहीं ना कहीं मिल सकती है। तो इसलिए राशिफल जानना आपके लिए बेहद जरूरी हो जाता है। चलिए दोस्तों अब आगे चलते हैं और जानते हैं mesh राशि से लेकर के meen राशि के जो जातक है उनके लिए जो सप्ताह है वो कैसा जाने वाला है। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं mesh राशि के जातकों से। देखिए, यदि आप किसी के सहयोग की अपेक्षा रखते हैं, mesh राशि के जातक यदि किसी के सहयोग की अपेक्षा रखते हैं, लंबे समय से किसी का सहयोग किसी भी विषय में आपको यदि नहीं मिल पा रहा था, हो सकता है आपको आर्थिक सहयोग की जरूरत हो, नैतिक सहयोग की जरूरत हो, मानसिक सहयोग की जरूरत हो, पारिवारिक सहयोग की जरूरत हो, किसी भी तरह के सहयोग की यदि आपको ज़रूरत है, आपको सहयोग नहीं मिल पा रहा था, तो यहाँ पर ये जो सप्ताह है ये आपको सहयोग दिलवा सकता है। तो आपको चिंता करने का कोई भी यहाँ पर विषय नहीं है, यहाँ पर आपके सहयोग के योग भी हैं और आगे चल के आगे बढ़ के आप जिस भी कार्य को सफल करना चाहते हैं, चाहे बिजनेस हो, चाहे नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे कोई और अनदर प्रोजेक्ट हो, तो उसमें आपकी सक्सेस मुझे यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है। साथ ही साथ एक और बात कहूँगा कि यात्राओं के योग भी हैं, यात्राएं भी आपकी यहाँ पर हो सकती हैं, चिंता का यहाँ पर भी कोई विषय नहीं है, यात्राएं कीजिए। ये बहुत सुख नहीं देगी लेकिन बहुत तकलीफ भी नहीं देगी, मतलब सामान्य यात्राएं ये रहने वाली है। एक और बात, यदि आप वाहन खरीदना चाहते हैं, मकान बनाना चाहते हैं, भूमि खरीदना चाहते हैं, मकान खरीदना भी इवन चाहते हैं, जमीन खरीदना चाहते हैं, तो ऐसे जो इन्वेस्टमेंट है इसे आप कर सकते हैं इस सप्ताह के लिए और ये आपके लिए फायदेमंद भी साबित होंगे। तो इन्वेस्ट भी आपके लिए अच्छे रहेंगे। कहने का मतलब आर्थिक स्थिति भी आपकी अच्छी रहेगी। ओवरऑल नौकरी, व्यवसाय और स्टूडेंट्स के लिए भी समय बहुत अच्छा यहाँ पर रहने वाला मुझे दिखता है। mesh राशि के बाद vrishabh राशि के जातकों की बात करें तो आप धार्मिक कार्य करने के बारे में सोचेंगे इस सप्ताह के लिए। अध्यात्म में भी आपकी रुचि यहाँ पर बढ़ सकती है, आध्यात्मिक और साथ ही साथ फिर ज्योतिष में भी इवन आपकी रुचि बढ़ सकती है। मेडिटेशन आप ज़्यादा कर सकते हैं इस सप्ताह के लिए। मुझे आपके ऐसे योग बनते नजर आते हैं जो कि मानसिक तौर पर आपको शांति देंगे। एक और अच्छी बात कि यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं, प्रेम प्रसंग के जो जातक हैं, जो लव अफेयर में हैं, यदि आप अपने लव अफेयर को, प्रेम प्रसंग को एक नया रूप देना चाहते हैं, विवाह का एक नया रूप देना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। और ये जो सप्ताह है आपको इस विषय में कहीं ना कहीं सहयोग दिलवाएगा या आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा और आप इस शुभ संबंध को और आगे बढ़ा सकते हैं, सफल कर सकते हैं। आपकी भी यात्राओं के योग है। mesh राशि के जातकों की ही तरह आपके लिए भी वही कहूंगा कि ये यात्राएं जो है कोई तकलीफ देने वाली नहीं है। हाँ, बहुत सुख भी नहीं देगी, तकलीफ भी नहीं देगी, तो कहने का मतलब सामान्य यात्राएं ये रहने वाली है। स्टूडेंट्स के समय खास तौर पर बहुत अच्छा मुझे बनता नजर आता है। खर्चों का, फिजूल के खर्चों का आपको ध्यान रखना चाहिए। mithun राशि के जातकों की बात करें तो भूमि में या फिर शेयर मार्केट में इन्वेस्ट ना करें इस सप्ताह के लिए, अदरवाइज कहीं ना कहीं मुझे आपकी हानि नजर आती है। किसी पर आपको यहाँ पर आ, विश्वास, ये जो अंधविश्वास होता है ना, वो तो करना ही नहीं चाहिए, कभी नहीं करना चाहिए। लेकिन इस सप्ताह के लिए आपको ज़्यादा भरोसा भी किसी पर नहीं करना चाहिए, स्पेशली आपके जो करीबी हैं, हो सकता है आपके फ्रेंड्स हो, हो सकता है आपके रिलेटिव्स हो, जिन पर आप भरोसा करेंगे, किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए यदि आप भरोसा करेंगे तो वो भरोसा आपका टूट सकता है, विश्वासघात हो सकता है। स्पेशली धन किसी को ना दे, उधारी किसी को ना दे। यदि आप उधार देते हैं तो भाई फिर ये सोच करके दें कि ये पैसा गया, ये पैसा मैंने दान किया। यदि आप रिटर्न के दृष्टिकोण से किसी को उधारी देते हैं या फिर ब्याज में पैसा चुकाना देना चाहते हैं तो आपका पैसा यहाँ पर आपको वापस नहीं मिलता हो मुझे नजर आ रहा है। अगेन आपके लिए भी यात्राओं के योग है। mesh और vrishabh राशि के जातकों की तरह ये यात्राएं जो है ना सुख देगी ना आपको परेशान करेगी। सेम mesh, vrishabh और mithun राशि के जातकों के लिए इसी तरह के यात्राओं के योग बनते हुए नजर यहाँ पर आ रहे हैं। तो धन को लेकर के, संपत्ति को लेकर के स्पेशल आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। यदि हम बात करें स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के लिए मैं स्पेशली आपसे कहूंगा कि स्टूडेंट्स के लिए समय जो है वो बहुत अच्छा मुझे बनता नजर आता है। आपको कड़ी मेहनत करनी चाहिए, मन लगा करके मेहनत करनी चाहिए, आपके लिए सफलता मुझे निश्चित तौर पर बनती हुई नजर आ रही है।
kark राशि के जातकों की बात करें तो भाई आपके लिए अच्छे यहाँ पर समाचार है कि पदोन्नति के योग बनते नजर आते हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो पदोन्नति के योग बनते नजर आते हैं। स्टूडेंट हैं तो भी पदोन्नति आपकी हो सकती है। भाई एक किसी पायदान पर आप रहे हो और अगले पायदान पर आप आगे बढ़ें, उदाहरण के तौर पर किसी और एक क्लास में आप रहे हो, किसी कॉलेज के सेमेस्टर में आप रहे हो और अगले पायदान पर बहुत अच्छी तरह से प्रतिष्ठा वृद्धि के साथ आप आगे बढ़ें, ऐसे योग भी मुझे बनते हुए नजर आ रहे हैं। कोई ड्रीम कॉलेज है, कोई ड्रीम इंस्टीट्यूट है जिसे आप पाएं तो ऐसे योग भी बनते नजर आ रहे हैं। इवन स्थानांतरण के योग भी है। यदि आप नौकरी करते हैं, यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपका स्थानांतरण यहाँ पर बन सकता है, ऐसे योग भी हैं। हाँ, आपके घर में शुभ कार्य, शुभ समाचार भी हो मिल सकता है आपको। अब वो शुभ कार्य, शुभ समाचार किसी भी तरह का हो सकता है। हो सकता है विवाह का कोई शुभ समाचार हो, हो सकता है आपकी नौकरी का कोई शुभ समाचार हो, हो सकता है किसी भी तरह का कोई ना कोई शुभ समाचार मुझे आपके लिए यहाँ पर बनता हुआ नजर आता है और ये एक बहुत अच्छी बात आपके लिए है। इसी के साथ साथ यदि singh राशि के जातकों की हम चर्चा करें तो आपके लिए यहाँ पर मानसिक तनाव, चिंता के योग मुझे बनते हुए नजर आते हैं और ये आपको तकलीफ दे सकते हैं। यदि आप स्टूडेंट हैं तो भी आपको तनाव ज़्यादा हो सकता है, भविष्य को लेकर के चिंताएं ज़्यादा हो सकती है, जिस वजह से कंसंट्रेशन में कमी हो और आपको उचित फल ना मिले। या फिर आप स्टूडेंट नहीं भी हैं, आप नौकरी करते हैं, व्यवसाय करते हैं, उम्र के किसी भी पड़ाव पर हैं, किसी भी लक्ष्य को लेकर के चल रहे हैं, कहीं ना कहीं तनाव जो है आपको रोकने का प्रयास करेगा। तो इस तनाव से आप हारिए मत, पहली बात। दूसरी बात कि मेडिटेशन करने का आप प्रयास कीजिए ताकि ये तनाव आपको ज़्यादा ना बढ़े, आपकी आपकी जो सफलता है उसमें बाधा ना बने। लेकिन मैं एक बात ये कहूँगा कि ये जो तनाव है ये भविष्य को लेकर के है। आज के सप्ताह को, इस सप्ताह को लेकर के मुझे तनाव आपका बनता हुआ नजर नहीं आता है। ये भविष्य को लेकर के आपका तनाव यहाँ पर रहेगा। इस सप्ताह तो जो है आपकी मुझे उन्नति ही दिखती है, धन लाभ ही दिखता है। तो भविष्य को लेकर के फिजूल के तनाव में आपको उलझना नहीं चाहिए। एक और बात कि यदि आप वाहन चलाते हैं, यदि आप सड़क पर भी चलते हैं तो वाहनों से बचकर आपको चलना चाहिए। वाहन चलाते समय आपको सावधानियां बरतने की जरूरत है। singh राशि के बाद kanya राशि के जातकों की बात करें तो मुझे आपका भूमि से स्पेशली लाभ बनता हुआ नजर आता है। यदि आप भूमि में इवन मकान में भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल इस सप्ताह के लिए आप कर सकते हैं। बहुत अच्छे लाभ के योग मुझे बनते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ शेयर मार्केट में भी मुझे आपका लाभ दिखता है। ऐसा कोई भी रिस्की इन्वेस्टमेंट जहां पर बड़े-बड़े उतार चढ़ाव आते हैं वहां पर आप इस सप्ताह के लिए अपना भाग्य आजमा सकते हैं। आपको जो है आर्थिक लाभ मुझे मिलता हुआ नजर आ रहा है। यदि भूमि बेचना भी चाहते हैं, मकान बेच, बेचना भी चाहते हैं, शेयर भी बेचना यदि चाहते हैं तो भी आपके लाभ के योग ही बनते नजर आ रहे हैं।
आपके भी यहाँ पर स्थानांतरण के योग है, स्थानांतरण आपका हो सकता है। साथ ही साथ ये जो स्थानांतरण है ये आपकी प्रगति कारक स्थानांतरण होगा। हो सकता है आपको प्रमोशन मिले फिर स्थानांतरण हो, हो सकता है आप स्टूडेंट हो आपका स्थानांतरण हो इस वजह से हो कि भाई आप आगे या कहीं और जा करके और ऊंची शिक्षा हासिल करें जिससे और आगे आप अपने जीवन में बढ़ सकें। तो ये स्थानांतरण जो है वो प्रगति वाला स्थानांतरण है, आपको स्थानांतरण यहाँ पर लेना चाहिए। यदि आपका मन भी नहीं भी है तो भविष्य के दृष्टिकोण से, उज्जवल भविष्य के दृष्टिकोण से ये स्थानांतरण आपको लेना चाहिए। आपके भी यहाँ पर यात्राओं के योग बन रहे हैं और यात्राएं जो हैं ये सुखद यात्राएं होंगी, ये प्रगतिशील प्रगति कारक यात्राएं आपके लिए रहने वाली है। <clears throat> kanya राशि के बाद tula राशि के जातकों की बात करें तो लंबे समय तक या लंबे समय से कोई कार्य रुका हुआ था कि किसी कार्य को करना आप चाह रहे थे लेकिन वो कार्य नहीं हो पा रहा था, तो मुझे ये जो सप्ताह आपका बनता हुआ नजर आता है ये किसी भी तरह के रुके हुए कार्य को यहाँ पर बनाने का प्रयास करेगा और आपको जो है वो सुख देने का प्रयास करेगा, मानसिक शांति और मानसिक प्रसन्नता देने का भी प्रयास करेगा। साथ ही साथ मुझे आपके यहाँ पर आर्थिक लाभ भी बनता हुआ नजर आता है। हो सकता है आपकी खुद की नौकरी में आपका इंक्रीमेंट हो जाए, व्यवसाय करते हैं तो वहां पर वो व्यवसाय जो है वो ज़्यादा अच्छी तरह से और प्रगति करे। साथ ही साथ यदि आप कहीं इन्वेस्ट करते हैं, कोई ऐसी जगह इन्वेस्ट करते हैं जो कि रिस्की इन्वेस्टमेंट है, जैसे कि शेयर मार्केट, भूमि, मकान, इस तरह का कोई इन्वेस्टमेंट है तो वहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। <clears throat> ये इन्वेस्टमेंट जो है ये आपको सफलता ज़रूर से दिलवाएगा और यहाँ पर मुझे आपका आर्थिक लाभ बिल्कुल निसंदेह बनता हुआ नजर आ रहा है इस सप्ताह के लिए। <clears throat> अगेन आपकी भी यात्राएं मुझे बनती हुई नजर आ रही है और ये जो यात्राएं हैं ये आपके लिए सुखद यात्राएं होंगी। कई कई राशियों के लिए मुझे इस सप्ताह यात्राएं बनती नजर आ रही हैं। हाँ, किसी के लिए अभी तक खराब यात्राएं या प्रॉब्लमेटिक यात्राएं मुझे नहीं दिखी है, लेकिन kanya और tula राशि के जो जातक हैं इनके लिए जो यात्राएं ये सुखद यात्राएं मुझे बनती नजर आती है। तो बिल्कुल आपको यात्राएं करनी चाहिए, यात्राओं को टालिए नहीं। यदि आपको लगता है कि मैं यात्रा करके कुछ चीज़ पा सकता हूँ और यदि उसके चांसेस ही हैं, यदि आप श्योर भी नहीं है कि यात्राएं करते हैं और वो चीज़ आपको मिल ही जाएगी, तो भी यात्रा को आपको टालना नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे यहाँ पर आपकी सफलताएं दिख रही हैं। tula राशि के बाद vrishchik राशि के जातकों की बात करें तो लंबे समय से कोई बीमारी आपको यहाँ पर यदि चल रही थी, कोई लंबी बीमारी या लंबे समय से कोई बीमारी, तो वो भी जो है कहीं ना कहीं आपको चिंता दे सकती है। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि इस सप्ताह वो बीमारी आपकी खत्म हो जाएगी, लेकिन वो आपको चिंता देगी और चिंता की वजह से कहीं ना कहीं आप जो है मेंटली भी, शारीरिक तो परेशान थे ही, मानसिक तौर पर भी आप कहीं ना कहीं परेशान हो सकते हैं। मेरा आपको कहना यह है कि जो भी जो भी आपका मेडिकली इलाज चल रहा हो उसे चलने दीजिए, लेकिन मानसिक तौर पर भी डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है। आप कहीं ना कहीं अच्छे साहित्य को पढ़िए, अच्छे ग्रंथ को पढ़िए या फिर मेडिटेशन करने का प्रयास कीजिए, ताकि ये जो समय है ये जो रोग का समय है या मानसिक चिंता का ये जो समय है, ये आपका कहीं ना कहीं जाए। साथ ही साथ मैं आपसे ये कहूँगा कि चिंता की वजह से हो सकता है कि आप जो प्रमोशन चाहते हो या जो इंक्रीमेंट चाहते हो या बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हो या स्टूडेंट हैं तो एक अच्छे पायदान पर आगे बढ़ना चाहते हो, वो आपका यहाँ पर संभव न हो पाए, ये आपको दिक्कत दे सकता है। तो थोड़ा सा समझदारी के साथ, सूझबूझ के साथ आपको यहाँ पर निर्णय लेना चाहिए। समय हो सकता है कि कठिन हो, समय हो सकता है कि कार्य अधिक करवाने वाला समय लगे, परिश्रम ज़्यादा करवाने वाला समय लगे, लेकिन इस समय को निकलने की प्रतीक्षा कीजिए। आने वाला जो समय है, आने वाला जो सप्ताह है, वो अच्छा आपके लिए आएगा। <clears throat> vrishchik राशि के बाद dhanu राशि के जातकों की बात करें तो आपके शुभ समाचार मुझे बनते नजर आते हैं। किसी न किसी तरह का शुभ समाचार आपको यहाँ पर मिल सकता है। वो जो शुभ समाचार है वो आपको हो सकता है विवाह को लेकर के हो, हो सकता है आपकी नौकरी को लेकर के हो, हो सकता है अच्छे अंक प्राप्त हो गए उसे लेकर के हो। तो किसी न किसी तरह का शुभ समाचार आपको मिल सकता है, इसकी प्रतीक्षा में आपको रहना चाहिए इस सप्ताह के लिए। साथ ही साथ लाभ के योग भी बनते नजर आते हैं और प्रतिष्ठा में लाभ भी हो सकता है, धन में आपका लाभ भी हो सकता है। लेकिन एक आपको डर सताता रहेगा कहीं ना कहीं, वो हो सकता है किसी चीज के चोरी हो जाने का भय आपको सताता रहे। अब जो भी कीमती चीज़ है उसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए, अदरवाइज चोरी का भय सता सकता है। और ये भय कुछ हद तक मुझे लगता है कि सही भी है, क्योंकि आपको इस सप्ताह के लिए कहीं ना कहीं कुछ चीज़ खोना पड़ सकती है, कोई कीमती चीज़ खोना पड़ सकती है। अब कीमती में इंसानों को मत लीजिएगा, चीज़ की ही मैं बात कर रहा हूँ, किसी सामान की बात कर रहा हूँ, तो सामान का आपको यहाँ पर ध्यान ज़रूर से रखना चाहिए। धनु राशि के बाद मकर राशि के जातकों की बात करें तो आप शांति से इस सप्ताह के लिए तो नहीं बैठ पाएंगे, या फिर मैं कहूं कि दिमाग में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चीज़ें विचार चलते रहेंगे। अब इन विचारों को मैं ख़राब नहीं कहूँगा, मैं ये नहीं कहूँगा कि इन विचारों को शांत कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि ये वो विचार हों जो आपको आगे बढ़ाए। कहा जाता है ना कि जो यदि आपको आगे बढ़ना है तो रात की नींदें भी जो हैं या जो सपने भी हैं वो भी आपको जो है वो दिन में आने चाहिए, या रात की नींद भी आपकी उड़ जानी चाहिए। तो इस तरह से कुछ स्थितियां, कुछ हालात आपके हो सकते हैं कि आपकी जो नींद है वो उड़ जाए, या फिर आपको नया लक्ष्य पाने के लिए जो सपने हैं वो दिन में ही आप देखने लग जाएं। तो ऐसी स्थितियां हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आपका कोई लक्ष्य है, कोई लक्ष्य आपने बना करके रखा है तो बिल्कुल आपको आगे लक्ष्य को पाने के लिए बढ़ना चाहिए और अपने स्वास्थ्य का, मानसिक स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा अशांत यदि आप रहते हैं तो मानसिक तौर पर आप परेशान हो सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा देखिए, किसी भी चीज़ का जो है वो जुनून नहीं होना चाहिए, दिमाग पर कोई चीज़ नहीं चढ़ना चाहिए। दिल पर कोई चीज़ चढ़ गई ठीक है, तो दिल तक ही उस चीज़ को सीमित रखें, दिमाग पर चढ़ गई तो वो पागलपन हो जाता है। तो आप जो भी लक्ष्य को पाना चाहें दिल पर उस चीज़ को चढ़ाएं और उस चीज़ को पा लीजिए। <clears throat> makar राशि के बाद यदि kumbh राशि के जातकों की बात करें तो आपकी भी पदोन्नति के योग मुझे बनते नजर आते हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो आपकी यहाँ पर उन्नति मुझे दिखती है। यदि आप व्यवसाय करते हैं तो वहाँ पर भी मुझे आपकी उन्नति दिखती है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो भी मुझे उन्नति दिखती है। साथ ही साथ पारिवारिक स्थिति मुझे यहाँ पर खास तौर पर आपकी बहुत अच्छी, बहुत शानदार बनती हुई नजर आती है। मांगलिक प्रसंग, मांगलिक कार्य के योग मुझे बनते नजर आते हैं। सुख सुविधाएं मुझे आपको मिलती हुई नजर आती है। तो शारीरिक, मानसिक, आर्थिक, पारिवारिक, इन सभी दृष्टिकोण से kumbh राशि के जातकों के लिए जो सप्ताह है, जो समय है, बहुत अच्छा जाने वाला है। kumbh राशि के बाद meen राशि के जातकों की बात करें तो ज्यादा खर्च आपका हो सकता है। हो सकता है आपको ये लगे कि भैया डेढ़ सौ रुपये का कार्य कर रहा हूं, मुझे मिल तो पचास रुपए ही रहे हैं, मुझे मिल तो सत्तर रुपए ही रहे हैं। कहने का मतलब ज्यादा मेहनत, ज्यादा खर्च भी इवन आपका हो सकता है, आपको लाभ यहाँ पर कम मिल सकता है। मानसिक तौर पर तनाव, चिंता के योग यहाँ पर आपके बने हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन चिंता का कोई विषय नहीं है। चिंता का विषय इसलिए नहीं है क्योंकि आने वाला समय अच्छा है। तो अभी का जो समय है, यदि चिंता आपको पैदा करता है, यदि आपके खर्चे ज़्यादा होते हैं, यदि आपको प्रॉब्लम ये समय देता है, तो मानसिक तौर पर खुद को स्थिर कीजिए, आने वाले अच्छे समय की प्रतीक्षा कीजिए, आने वाले अच्छे समय की आशा कीजिए और उसी आशा के साथ इस जो समय है, इस समय को निकालने का प्रयास कीजिए। हाँ, खर्चों पर साइकोलॉजिकल भी आपको काबू यहाँ पर पाना चाहिए। यदि फिजूल खर्चे आप करते हैं, जानबूझकर खर्चे हो जाते हैं, तो उन पर भी आपको काबू तो साइकोलॉजिकल तो पाना ही चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बात की mesh राशि से लेकर के meen राशि के जातकों की कि आपके लिए जो सप्ताह है, जो समय है, वो कैसा जाने वाला है। मुझे विश्वास है कि आपको ये बात समझ में आई होगी, आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर भी करें ताकि दूसरे भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। दोस्तों आपने वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाले वीडियोज़ में, आने वाले एपिसोड्स में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आपसे विदा चाहूँगा। नमस्कार।